नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। अखबारों में, खबरों में आपने कई बार grandmasters के बारे में सुना होगा। ये टाइटल chess में दिया जाता है। आज इस वीडियो में हम विस्तार से देखेंगे कि chess में grandmaster का टाइटल कैसे दिया जाता है, क्या क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ता है और सबसे इम्पोर्टेंट ये किसके द्वारा दिया जाता है और ये कितने समय तक रहता है। इन सारी चीज़ों को हम विस्तार से देखने वाले हैं। काफ़ी नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology के तमाम वीडियोस के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो grandmaster का टाइटल है ये एक पिनाकल अचीवमेंट मानी जाती है chess में, इससे ऊपर कुछ नहीं है। एक chess प्लेयर के लिए जो सबसे बड़ी अचीवमेंट है वो grandmaster बनना ही है। ये जब एक बार किसी प्लेयर को मिल जाता है तो ये परमानेंट डेजिग्नेशन है, यानी कि ये उम्र भर उस व्यक्ति के साथ रहता है। तो जब हमने पहले बात करी कि ये कितने समय तक रहेगा, तो ये परमानेंट उस व्यक्ति के साथ रहेगा, यानी अगर एक बार कोई grandmaster बन गया तो बन गया, अब वो परमानेंटली grandmaster ही रहेगा। grandmaster का टाइटल, जैसे मैंने कहा, पिनाकल अचीवमेंट, ये सिंबलाइज करता है उस व्यक्ति की, उस प्लेयर की एक्सेप्शनल स्किल्स को, स्ट्रेटेजिक प्रोवेस को और कमिटमेंट जो है उसकी game के लिए उसको, इन सारी चीज़ों को ये सिंबलाइज करता है। ऐसे व्यक्ति को जिसके पास एक्सेप्शनल स्किल्स हों, जिसके पास ज़बरदस्त स्ट्रेटेजीज हों और कमिटमेंट हो game के लिए, वो व्यक्ति बनता है chess में grandmaster. अब ये जो टर्म है grandmaster, ये एक सेंचुरी पुरानी है। इनिशियली ये शब्द जो है grandmaster, ये एक जेनेरिक एक्सप्रेशन था किसी ऐसे प्लेयर को डिस्क्राइब करने के लिए जो मास्टर से बेटर है। मतलब एक तो हो गया ना chess में बड़ा अच्छा प्लेयर है, हम उसे बोलेंगे कि अच्छा भैया ये तो मास्टर बन गया। अब एक उससे भी अच्छा प्लेयर है तो डिफ्रेंशिएट कैसे करें, तो उसको हमने बोला कि ये grandmaster है, यानी एक जो ये chess का मास्टर है उससे भी जो ज़बरदस्त प्लेयर है वो grandmaster है। तो ये इस प्रकार से इनिशियली एक जेनेरिक एक्सप्रेशन था किसी ऐसे प्लेयर को डिस्क्राइब करने के लिए जो मास्टर से भी बेटर है। उसके बाद 1950 में फाइड, जिसके बारे में हम आगे देखेंगे, उसने फॉर्मली डेजिग्नेट करना शुरू किया किसी भी बेस्ट प्लेयर को एज अ grandmaster. और इसके ऊपर फाइड ने कुछ क्राइटेरियाज भी बनाए कि जो भी इन क्राइटेरियाज को फॉलो करेगा उसको grandmaster का टाइटल दिया जाएगा। तो इसकी शुरुआत 1950 में हुई। किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा हुई? फाइड के द्वारा। अब grandmaster का टाइटल को अटेन करने के लिए जो भी chess का प्लेयर है उसे दो की ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करना पड़ता है। सबसे पहला आता है फाइड की रेटिंग, जो कि 2500 से ज़्यादा होनी चाहिए। अब इनके बारे में हम आगे विस्तार से देखेंगे। अब बात आ रही है फाइड, इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेशनल chess फेडरेशन। ये एक स्विट्ज़रलैंड बेस्ड गवर्निंग बॉडी है जो इस पूरी की पूरी इंटरनेशनल game को गवर्न करती है। याद रखिएगा फाइड कहाँ पे है ये गवर्निंग बॉडी? स्विट्ज़रलैंड में। फुल फॉर्म क्या है? International chess federation.
और दूसरा जो की ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है स्पेसिफिक नंबर, जो जीएम नॉर्म्स है यानी grandmaster के नॉर्म्स हैं। अब ये नॉर्म्स किसने बनाए हैं? ऑब्वियसली फाइड ने ही बनाए हैं, तो इसको सिक्योर करना पड़ता है। अब जीएम नॉर्म जो होते हैं ये कैसे सिक्योर किए जाते हैं? जब आप टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेट करते हैं, फिर वहाँ पे बाकी chess प्लेयर्स के साथ आप गेम्स खेलते हैं, फिर जब आप उन गेम्स को जीतते हैं तो जीएम नॉर्म्स मिलते हैं। ये कितनी रेटिंग में कितने मिलते हैं हम आगे विस्तार से देखने वाले हैं। अब देखो, जीएम नॉर्म को अचीव करने के लिए एक प्लेयर को 2600 की रेटिंग जो है उसे मेंटेन करना पड़ता है किसी भी एक टूर्नामेंट में, एक ऐसे टूर्नामेंट में जहाँ पे मिनिमम 9 राउंड्स हों। तो मिनिमम 9 राउंड्स हैं एक टूर्नामेंट में जिसमें 2600 की रेटिंग जो है उसे मेंटेन करना पड़ेगा किसी भी प्लेयर को जब वो एक game में किसी और डिस्टिंग्विश्ड chess प्लेयर के खिलाफ खेल रहा हो। तो किसी भी टूर्नामेंट में अगर कोई प्लेयर मिनिमम 9 राउंड्स में 2600 रेटिंग को मेंटेन कर पाता है तो उसको जीएम नॉर्म मिलता है। अब ग्रैंड मास्टरहुड का जो पाथ है यानी ये जो रास्ता है grandmaster बनने का, इसमें कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट्स चाहिए और डेडिकेशन चाहिए। इसके साथ साथ कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं फाइड के द्वारा, इंटरनेशनल chess फेडरेशन के द्वारा बनाई गई, उन रिक्वायरमेंट्स को भी फुलफिल करना पड़ता है। जैसे कि achieving a FIDE rating of 2500। अब इंटरनेशनल chess फेडरेशन जो है उसके द्वारा हर game में रेटिंग्स मिलती हैं, तो 2500 की जो रेटिंग है उसको अचीव करना पड़ता है। ये एक्सेप्शनल chess की प्रोवेस बताती है, यानी अगर किसी के 2500 की रेटिंग आती है तो मतलब वो जो प्लेयर है वो काफ़ी अच्छा प्लेयर है। और ये रेटिंग जो है ये प्री रिक्विजिट है, यानी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है grandmaster के टाइटल को कंसीडर करने के लिए। मतलब अगर किसी प्लेयर के पास ये रेटिंग नहीं है तो उसको कंसीडर भी नहीं किया जाएगा कि वो grandmaster बनेगा कि नहीं बनेगा, कंसीडर ही नहीं करना है। कंसीडरेशन के लिए प्री रिक्विजिट क्या है कि फाइड की रेटिंग होनी चाहिए 2500। फिर आता है कि एटलीस्ट 3 grandmaster नॉर्म्स को स्कोर करना पड़ेगा। अब देखिए, किसी भी टूर्नामेंट में जब कोई प्लेयर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देता है, एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस देता है, तब उसे नॉर्म्स मिलते हैं। तो नॉर्म्स कैसे मिलते हैं? जब भी आपकी रेटिंग 2600, एटलीस्ट फाइड की रेटिंग जब 2600 मिलेगी तब आपको नॉर्म मिलेगा। तो आपको इस प्रकार के 3 grandmaster नॉर्म्स स्कोर करने पड़ते हैं। और ये जो नॉर्म्स होते हैं ये मिनिमम 27 गेम्स में स्कोर करने पड़ते हैं। ये जो 3 नॉर्म्स हैं इसको एटलीस्ट 27 गेम्स जो एक टूर्नामेंट में होगी उन 27 गेम्स में अर्न करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है कि उम्र भर में लगे रहो लगे रहो कभी ना कभी तो 3 नॉर्म्स आ जाएंगे, ऐसे नहीं। 27 गेम्स में जो एक टूर्नामेंट में होंगी उसमें एक प्लेयर को 3 जीएम नॉर्म्स यानी grandmaster नॉर्म्स को अर्न करना पड़ेगा, तभी उसको कंसीडर किया जाएगा grandmaster के टाइटल के लिए। फिर आता है डाइवर्सिटी ऑफ ओपोनेंट्स। अब ऐसा भी नहीं है कि एक प्लेयर है जो काफ़ी अच्छा खासा खेल लेता है तो वो किसी ऐसे ही बेकार से प्लेयर के साथ खेले और जीत जाए और फिर बोले कि भैया हमें grandmaster बना दिया जाए, ऐसा नहीं होगा। तो आपके जो ओपोनेंट्स होंगे उसमें 33% एटलीस्ट grandmasters होने चाहिए और जो 50% ओपोनेंट हैं उनके पास फाइट का टाइटल होना चाहिए। मतलब मान लो कि ये एक प्लेयर है, अभी ये प्लेयर मान लो 100 गेम्स को खेलता है, तो इसमें से मिनिमम 33 गेम्स जो होंगी वो इसे किसी ऑलरेडी जो grandmaster है उसके खिलाफ खेलने पड़ेंगे और इसमें जो 50% होने चाहिए वो इन 33 में भी हो सकते हैं, 33 के बाहर भी हो सकते हैं, उनके पास फाइट का टाइटल होना चाहिए। तो ये एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जो ओपोनेंट्स हैं उनमें डाइवर्सिटी होना चाहिए। ऐसे नहीं कि तुम किसी ऐसे ही बेकार से प्लेयर को बिठा दो और उसके खिलाफ जीत जाओ और बोलो हमें grandmaster बना दीजिए। नहीं, आपके opponents 33% at least grandmasters होने चाहिए जिनके पास ऑलरेडी grandmaster का टाइटल है और एटलीस्ट 50% ऐसे होने चाहिए जिनके पास फाइट का टाइटल है। अब जब एक प्लेयर अपने ओपोनेंट्स के खिलाफ कम्पीट करेगा तो उसे उस पूरी टूर्नामेंट में एटलीस्ट 2380 की जो रेटिंग है उसको मेंटेन करना पड़ेगा अपने ओपोनेंट्स के खिलाफ। इसके साथ साथ जो आपके ओपोनेंट्स होंगे वो एटलीस्ट तीन अलग-अलग chess फेडरेशन से आने चाहिए, मतलब मिनिमम तीन डिफरेंट chess फेडरेशन से आने चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि एक ही chess फेडरेशन के प्लेयर के साथ खेल के आपको grandmaster बना दिया जाएगा। एटलीस्ट तीन अलग-अलग फेडरेशंस के प्लेयर्स के साथ आपको खेलना पड़ेगा और उनको हराना पड़ेगा, नॉर्म्स को अचीव करना पड़ेगा, रेटिंग को अचीव करना पड़ेगा, तब जाके आपको कंसीडर किया जाएगा grandmaster के लिए। फिर आता है टूर्नामेंट का स्ट्रक्चर। अब grandmaster बनने के लिए किसी भी प्लेयर को एटलीस्ट एक स्विस सिस्टम टूर्नामेंट को जीतना पड़ता है। स्विस सिस्टम टूर्नामेंट जहाँ पे एटलीस्ट 40 पार्टिसिपेंट्स हों, 40 पार्टिसिपेंट्स हों। स्विस सिस्टम टूर्नामेंट जिसमें एटलीस्ट 40 पार्टिसिपेंट्स हों उसको जीतना पड़ेगा। ये एक टूर्नामेंट स्ट्रक्चर है। तो जब आप उसे जीतोगे तब आपको grandmaster बनाया जाएगा। तो ये होती हैं कुछ इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट्स। अब इन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करना इतना भी इजी नहीं होता है। इसमें एक्सेप्शनल स्किल्स की ज़रूरत होती है, डेडिकेशन की ज़रूरत होती है और हाईएस्ट लेवल पे कंसिस्टेंटली परफॉर्म करने की एबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है। अब जैसे मैंने आपको कहा कि grandmaster टाइटल और जो फाइट के टाइटल्स होते हैं वो लाइफ लॉन्ग ऑनर्स होते हैं, लेकिन जो फाइट के रेगुलेशंस हैं उनमें कहा गया है कि कुछ कंडीशंस हैं जहां पे इस टाइटल को रिवोक भी किया जा सकता है, यानी इसको वापस भी लिया जा सकता है। अब सबसे पहले आता है कि अगर कोई व्यक्ति जिसके पास फाइट का टाइटल या रेटिंग्स हैं और वो टाइटल और रेटिंग सिस्टम के जो इथिकल प्रिंसिपल्स हैं उन्हें सबवर्ट करता है, कहीं ना कहीं पता चले बाद में, मतलब एक बार तो उसको रेटिंग मिल गई, टाइटल मिल गया, बाद में अगर पता चले कि भैया इसने तो कोई धांधली करी है, तो फिर वहाँ पे उसको रिवोक किया जा सकता है। या फिर ऐसा हो कि जो एंटी चीटिंग रेगुलेशंस हैं टूर्नामेंट्स के उसको उसने वायलेट किया है। कई बार होता है टूर्नामेंट में नहीं पता चलता है, अगर टूर्नामेंट में पता चल गया तब तो फिर उसको कंसीडर ही नहीं किया जाएगा। अगर मान लो टाइटल मिल गया और बाद में पता चला तो भी उस चीज़ को दोबारा रिवोक किया जा सकता है। तो मतलब ये परमानेंट तो है, लेकिन अगर ईमानदारी से जीता जाए तो। अगर कोई भी धांधली की जाएगी, चीटिंग की जाएगी और फिर अगर मान लो कोई जीत भी गया और उसको टाइटल मिल गया और बाद में पता चला कि ये चीटिंग है, धांधली है, तो उसको वापस ले लिया जाएगा, रिवोक कर लिया जाएगा। अगर ईमानदारी से जीता जाता है तो फिर ये लाइफ लॉन्ग ऑनर है। तो ये है दोस्तों ये पूरी प्रक्रिया, इन सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना पड़ता है तब जाके किसी व्यक्ति को grandmaster का टाइटल मिलता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, gk, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। बाकी gk currentaffairs और GK Tricks के ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।